अक्सर बहुत सारे लोगों को एक कॉमन कंफ्यूजन होती है जो कि है फ्यूल टाइप को लेकर। लोग कंफ्यूज रहते हैं कि उनके लिए सबसे बेस्ट गाड़ी कौन सी रहने वाली है, एक petrol गाड़ी या फिर एक diesel गाड़ी, या फिर उनको hybrid और ईवी की तरफ़ जाना चाहिए। आज की वीडियो में ये सभी डाउट क्लियर होने वाले हैं, क्योंकि आज की वीडियो में हम बात करेंगे which fuel option is better. और हाँ, आज की वीडियो में हम hybrid और ev cars को कंसिडर नहीं करेंगे, क्योंकि मेन राइवलरी जो चलती है वो है petrol और diesel CARS के बीच में। पसंद नापसंद वाली बात नहीं करेंगे आज की वीडियो में, क्योंकि कई लोगों को petrol कार्स पसंद होती है और कई लोगों को diesel CARS पसंद होती है। आज की वीडियो में हम टोटल फैक्ट्स के बारे में बात करने वाले हैं, कौन सा फ्यूल ऑप्शन सबसे बेस्ट है सभी कंडीशंस को देखते हुए। तो बस और कोई टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, चलते हैं सीधे वीडियो के अंदर, जिसमें हम आपको बताने वाले हैं petrol versus diesel which fuel option is better. देखो, जैसे आजकल के हालात चल रहे हैं, हमारे ट्रांसपोर्ट मिनिस्टर श्री nitingadkari जी का कहना है,
को बाय कैसा भी करके आप बाय बाय करिए। मैं आपको ये बहुत नम्रतापूर्वक रिक्वेस्ट से करूंगा, नहीं तो BS6 जैसा diesel का भी हाल ऐसा ही होगा कि बस आप करते रहिए, हम इतना टैक्स बढ़ा देंगे कि आपको बेचना मुश्किल हो जाएगा।
जो कि हो भी रहा है, जैसे कि हमने प्रीवियस वीडियो बनाई थी bs7 norms को लेकर, जो कि मोस्ट प्रोबेबली इंडिया के अंदर अगले साल मिड तक इंप्लीमेंट हो जाएंगे, जिसके अंदर हो सकता है आपकी कई सारी फेवरेट एसयूवीज में डीजल इंजन मिलना बंद हो जाए और किसी किसी के अंदर मिले भी तो काफी ज्यादा एक्सपेंसिव हो जाए। इसके अलावा काफी सारे बड़े बड़े कार ब्रांड जैसे कि निसान, रेनॉल्ट, वोक्सवैगन, स्कोडा और तो और हमारी MARUTI suzuki भी ऐसी कंपनीज है जिन्होंने टोटली DIESEL CARS बनाना बंद कर दिया है। आज की डेट में आपको इन पांचों कंपनीज की कोई भी डीजल कार नहीं देखने के लिए मिलेगी अगर आप नहीं लेने जाते हो तो। जहां पे MARUTI suzuki तो और भी नेक्स्ट लेवल चल रहा है, जहां पे उसकी MARUTI suzuki ग्रैंड विटारा के अंदर petrol ऑप्शंस भी नहीं मिलते हैं। ग्रैंड विटारा खाली सीएनजी और hybrid इंजन के साथ आती है। इन सभी पॉइंट की वजह से एक चीज तो पक्का है कि आने वाले फ्यूचर में डीजल इंजन की एग्जिस्टेंस थोड़ा मुश्किल ही है, बट फिर भी हमने ठान लिया तो कंपेयर करके रहेंगे इन दोनों इंजन को। कंपेयर करते हुए पहला पॉइंट जो आता है, जो सबसे मेन पॉइंट है, वो है प्राइस। अगर आप कोई भी गाड़ी लेने जाते हो तो आपने नोटिस करा होगा कि कंपेरेटिवली petrol इंजन के रेट कम होते हैं थोड़ा सा डीजल इंजन से। जहां पे अगर आपको डीजल इंजन लेना है तो आपको पचास हजार से एक लाख तक एक्स्ट्रा पे करना पड़ता है, जो कि कहीं ना कहीं हमारे बनाए बजट को थोड़ा सा अफेक्ट करता है। बट खैर पैसा बहुत है लोगों के पास, इस पॉइंट को साइड रखते हैं। अब बढ़ते हैं दूसरे पॉइंट की तरफ, जो कि अगेन एक काफी मेजर रोल रखता है गाड़ी को लेने से पहले, जो कि है उसकी रीसेल वैल्यू। देखो, petrol इंजन से कंपेरेटिवली डीजल इंजन की अगर हम बात करें तो डीजल इंजन की गाड़ियों की रीसेल वैल्यू थोड़ा सा कम होती है, क्योंकि जहां भी आप जाएंगे मार्केट में ज्यादा डिमांड petrol इंजन की होती है। जैसे वो व्हाइट और ब्लैक कलर वाला सीन चलता है ना, लगते दोनों बढ़िया है, लेकिन व्हाइट कलर का रीसेल वैल्यू ज्यादा होता है ब्लैक कलर से। सेम वही कंसेप्ट है, होते दोनों इंजन बहुत परफेक्ट है, लेकिन petrol इंजन की डिमांड ज्यादा होती है डीजल इंजन से, जिसका एक मेन रीजन ये भी हो सकता है कि petrol कार्स की लाइफ होती है पंद्रह साल और DIESEL CARS की होती है मात्र दस साल, जिसकी वजह से नॉर्मली जो मिडिल क्लास लोग होते हैं वो petrol कार्स को ज्यादा प्रेफर करते हैं। इस वजह से रीसेल वैल्यू भी एक काफी बढ़िया पॉइंट बन जाता है petrol कार्स को प्रेफर करने का। इसके अलावा जो नेक्स्ट पॉइंट आता है, यानी कि हमारा थर्ड पॉइंट, वो है गाड़ी की मेंटेनेंस। देखो, इस पॉइंट पे मैं ज्यादा कुछ नहीं कहूंगा। लोग अक्सर कहते हैं कि डीजल कार को मेंटेन करना थोड़ा सा कॉस्टली होता है as compare to petrol cars. Reference के तौर पे मैं TATA अल्ट्रोज का एक एग्जांपल लेके आपको बताता हूँ। TATA अल्ट्रोज का फर्स्ट ईयर का जो सर्विस कॉस्ट होती है वो तीन हजार होती है petrol कार के लिए और डीजल कार के लिए अड़तीस सौ रुपए होती है, जो कि फिफ्थ ईयर तक पहुंचते पहुंचते चार हजार नौ सौ रुपए petrol कार के लिए और डीजल कार के लिए पांच हजार तीन सौ रुपए। टोटल पांच साल की मेंटेनेंस की बात करें तो तेईस हजार रुपए का मेंटेनेंस आता है petrol कार के लिए, वहीं diesel कार के लिए आता है तीस हजार रुपए। तो नंबर्स के मामले में ज्यादा कुछ डिफरेंस नहीं है, मात्र पांच सात हजार रुपए का डिफरेंस है, जो कि एक नॉर्मल सह लेता है आदमी। बट इसी चीज को काउंटर करने के लिए मैदान में आता है रनिंग कॉस्ट। देखो लोगों को ऐसा लगता है कि एक तो diesel का कॉस्ट कम है, यानी कि दस रुपए सस्ता पड़ता है petrol से, उसके साथ साथ diesel की गाड़ियां माइलेज अच्छा निकाल के देती हैं, petrol के कंपैरिजन में ऑलमोस्ट पांच से छह के एमपीएल का डिफरेंस आता है। उस वजह से रनिंग कॉस्ट जो होती है diesel गाड़ियों की वो कम होती है as compare to petrol cars, जो कि कंप्लीटली एक मिथ है। एक ग्राफ के थ्रू आपको एक्सप्लेन करता हूं। अगर आप भी एक नॉर्मल सिटीजन है मेरी तरह, जो कि महीने में 500 किलोमीटर अपनी गाड़ी चलाते हैं, यानी कि ये हुआ 6000 किलोमीटर साल का, तो उनके लिए ग्राफ कुछ इस टाइप का बनता है, जहां पे आप देख सकते हो पांच साल की अगर हम बात करें तो एक लाख रुपए का डिफरेंस आ जाता है दोनों ही गाड़ियों के अंदर। वहीं दस साल में भी देख सकते हो diesel कार का ही रनिंग कॉस्ट ज्यादा है। पंद्रह साल के बाद जाके कहीं ये ग्राफ इक्वल होता है, यानी कि आप इससे अंदाजा लगा ही सकते हो कि ऑल ओवर एवरेज की अगर हम बात करें तो diesel CARS का रनिंग कॉस्ट ज्यादा होता है petrol कार से। बट अगर आप एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी इंसान हो, यानी महीने में दो हजार किलोमीटर के आसपास अपनी गाड़ी चला देते हो, जो कि बनता है साल का चौबीस हजार किलोमीटर, तो पांच साल में मेंटेनेंस कॉस्ट की अगर हम बात करें तो इक्वल होता है दोनों ही गाड़ियों का। दस साल में आप देख सकते हो दो लाख रुपए का फर्क आता है, petrol कार्स महंगी हो जाती है रनिंग कॉस्ट के मामले में, और पंद्रह साल तक जाते जाते ये रनिंग कॉस्ट का डिफरेंस तीन लाख रुपए का हो जाता है। बट ऑफकोर्स चौबीस हजार किलोमीटर मुश्किल ही आप में से कोई चलाता होगा, तो आप अपने आप को रख के देख सकते हो इस क्राइटेरिया के अंदर कि आपके अकॉर्डिंग आपकी कितनी रनिंग है और कितना आपको रनिंग कॉस्ट पड़ने वाली है। अब बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट पॉइंट की तरफ, जो कि होने वाला है परफॉर्मेंस। अब आपने भी कहीं ना कहीं सुना होगा कि अगर आपको पावर चाहिए, टॉर्क चाहिए बहुत खतरनाक वाला, तो आपको श्योरली एक diesel गाड़ी लेनी चाहिए। बट ये कंसेप्ट चलता था कुछ टाइम पहले जब टर्बो इंजन इंट्रोड्यूस नहीं हुए थे। आजकल petrol के अंदर भी टर्बो इंजन मिलना चालू हो गए हैं, जो कि पावर और टॉर्क सबसे खतरनाक निकाल के देते हैं, जो कि ऑलमोस्ट सेम ही होता है कंपेरेटिवली diesel इंजन से। तो जो कहीं ना कहीं पॉइंट था ना कि diesel इंजन लेने से पावर और टॉर्क खतरनाक मिलता है, वो कहीं ना कहीं आजकल के टाइम में एलिमिनेट हो चुका है, क्योंकि petrol के अंदर ही टर्बो इंजन खतरनाक पावर और टॉर्क जनरेट कर देते हैं। अब आते हैं वीडियो के लास्ट और एक मेजर पॉइंट पे, जो कि होने वाले हैं ऑप्शंस। जैसे कि मैंने आपको वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था, अभी फिलहाल इंडियन ऑटोमोटिव मार्केट में पांच ऐसी कंपनीज है जो कि डीजल इंजन को कंप्लीटली बंद कर चुकी हैं। यानी कि इन पांचों कंपनीज की जितनी भी बढ़िया बढ़िया गाड़ियां मिलती है मार्केट के अंदर, वो आप नहीं ले पाओगे अगर आपको डीजल इंजन चाहिए। बट ऐसी बात नहीं है, इसके अलावा और भी बहुत सारी बढ़िया बढ़िया कंपनीज है, जैसे कि TATA, mahindra, जो कि अभी भी डीजल इंजन सर्व करती है और गाड़ियां भी उनकी काफी खतरनाक होती हैं। बट एक तरफ एक petrol यूजर जो कि सभी कंपनियों की गाड़ियां ट्राई कर सकता है और सबसे बेस्ट गाड़ी ले सकता है, वहीं दूसरी तरफ जिसको diesel गाड़ी चाहिए उसके पास ऑप्शंस थोड़े से कम होते हैं, जिस वजह से petrol इंजन को मार्केट में ज्यादा प्रायोरिटी मिलती है। अब देखो यही थे सारे पॉइंट जो कि मेरे को आपको बताने थे। लास्ट डिसीजन हमेशा आपका ही रहेगा। अब इन सारे पॉइंट्स को सुन के आपके क्या विचार बने, आपकी क्या राय है इस टॉपिक को लेकर, मेरे को कमेंट करके हर चीज जरूर बताना। वीडियो कैसी लगी ये भी कमेंट करके बताना, हम सारे कमेंट पढ़ते हैं। बाकी इस चैनल पे ऐसी शानदार कंटेंट हमेशा आता रहेगा, उस चीज की गारंटी हम देते हैं। तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलना। यही थी आज की वीडियो जिसमें हमने आपको बताया petrol versus diesel which fuel option is better. बाकी आज की वीडियो के लिए तो इतना ही था, मिलते हैं ऐसी किसी बढ़िया सी इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.